हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत करती हूं आपका बेस्ट केयर ऑफ़ प्रेगनेंसी में, जहां हम बातें करते हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स की, उनके सॉल्यूशंस की, और साथ ही मैं भी अपने प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने pregnancy test किया, आपकी implantation bleeding हुई, उसके बाद आपने pregnancy test किया, फिर कुछ दिन बाद ही आपके periods आ गए और फिर आपने pregnancy test किया, फिर वो निगेटिव आ गया, ऐसा क्यों होता है? या या आप लोग को कोई गलतफहमी है या ऐसा सच में होता है? क्योंकि इससे रिलेटेड मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं कि मैम हमारी दो दिन implantation bleeding हुई, फिर उसके बाद हैवी bleeding होने लगी, हमारे periods आ गए, ऐसा क्यों हुआ, या मैम हमारा मिसकैरेज हो गया है, इस वजह से bleeding हो रही है। तो इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आए मेरे पास। Eighty percent question implantation bleeding से ही रिलेटेड आते हैं आप लोगों के। तो बहुत सारे लोगों के जब इतने सारे क्वेश्चन एक ही जैसे हैं तो मुझे लगा कि इस आपकी इस प्रॉब्लम को मुझे एक वीडियो बना के उसके थ्रू सॉल्व करना चाहिए। तो आज का ये वीडियो इसी के रिगार्डिंग है। वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको इस वीडियो में मिल जाए। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए, क्योंकि मुझे नहीं पता चलता कि मेरी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोग को दी है वो आप लोगों को पसंद आई है या नहीं आई है। और अगर चैनल पर नया है तो आपको पता है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो जब आपकी implantation bleeding होती है, मैं आपको एक क्वेश्चन का, मैं आपको एक सब्सक्राइबर के कमेंट का एग्जांपल देके बताऊं कि उन्होंने मुझसे पूछा कि मैम हमारी दो तीन महीने से implantation bleeding हो रही है, तो क्या ये प्रेगनेंसी हो सकती है इसमें? अगर दो तीन महीने से implantation bleeding किसी की हो रही होगी तो ऑलरेडी तीन महीने का प्रेग्नेंट होगा, या फिर किसी की implantation bleeding एक महीने से हो रही है, ये इस तरह की मतलब implantation bleeding ये होती नहीं है। अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि मेरी तीन महीने से implantation bleeding हो रही है, या किसी को ऐसा लग रहा है कि मेरी लास्ट मंथ implantation bleeding हुई थी उसके बाद मेरे periods नहीं आए, वो आपके कहीं ना कहीं रुके हुए periods ही थे, आप समझ नहीं पाए, क्योंकि implantation bleeding प्रेगनेंसी का साइन होता है। अगर कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो थर्टी थ्री परसेंट महिलाओं में implantation bleeding पहला साइन होता है ये बताने का कि हाँ वो महिला कंसीव कर चुकी है। हर महिला में ये नहीं होता है कि सभी को implantation bleeding का एक्सपीरियंस हो, लेकिन थर्टी थ्री परसेंट महिलाओं में होता है ये। तो ये इंडिकेशन है प्रेगनेंसी का, अगर किसी की implantation bleeding हुई है तो। अब अगर किसी की दो दिन स्पॉटिंग हुई है, उसके बाद periods आ गए, तो आपके जब भी ऐसा हो तो आप हमेशा अपने लास्ट पीरियड, लास्ट के दो महीने पीरियड के नोटिस करिए कि क्या आपके लास्ट के दो महीने में भी आपके periods आपके डेट से दो दिन पहले आए थे या दो दिन बाद आए थे, कब आए थे और कैसे आए थे। पहले आप उन periods को नोटिस करिए, ध्यान दीजिए।
जब आप उनसे कंपेयर करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये आपके periods हैं कि आपकी ये implantation bleeding है। अगर implantation bleeding हो रही होगी तो periods नहीं आएंगे। अब अगर किसी ने इम्प्लांट किसी की implantation bleeding हुई है, उन्होंने pregnancy test किया, पॉजिटिव आ गया और उसके बाद फिर हैवी bleeding शुरू हो गई, तो ये कहीं ना कहीं चांसेस होता है सडन मिसकैरेज का। अगर आपका की implantation bleeding हुई थी, आपका pregnancy test पॉजिटिव आ गया है, उसके बाद अचानक से हैवी bleeding शुरू हो गई या फिर क्लॉट्स आ रहे हैं bleeding के साथ, या ब्राउन या ब्लैक कलर की या डार्क रेड कलर की bleeding हो रही है, तो ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि आपका या तो सडन मिसकैरेज हो गया है या कुछ ऐसा गलत हो गया है आपके साथ जो अभी आप समझ नहीं पाए हैं। तो ऐसे केस में आपको इंतज़ार नहीं करना चाहिए, ना ही आपको इधर उधर सवाल पूछने में, जवाब का इंतज़ार करने में अपना समय बर्बाद करना चाहिए। मेरी राय ये है कि अगर ऐसा होता है तो आपको सीधे बिना समय गंवाए डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनको अपनी प्रॉब्लम बतानी चाहिए ताकि वो आपकी समस्या का समा, समय रहते समाधान कर सकें। क्योंकि जो मिसकैरेज होते हैं वो अर्ली प्रेगनेंसी, मतलब जो महिलाएं जब कंसीव करती हैं तो शुरुआती के चार हफ्ते में सबसे ज़्यादा जो मिसकैरेज होते हैं वो यही होते हैं। तो इसलिए आप कभी भी समय अपना ना गंवाएं। जैसे ही आपको पता चले कि आपका pregnancy test पॉजिटिव आया है, उसके नेक्स्ट डे आप जाएं डॉक्टर से मिलें। क्योंकि मेरे पास इससे रिगार्डिंग क्वेश्चन आते हैं कि मैम हमारा pregnancy test पॉजिटिव आ गया, अब हमें क्या करना चाहिए, आप हमें दवाई बता दीजिए, हमें क्या लेना चाहिए। प्रेगनेंसी के इनिशियल स्टेज में कोई दवाई नहीं लेनी होती है। जो मेडिसिन शुरू होती हैं वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर जब कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आयरन, कैल्शियम और फॉलिक एसिड स्टार्ट होती है। लेकिन अगर आप डॉक्टर से मिलने जाएंगे, जैसे ही आपका प्रेगनेंसी, मैं सबको ये रिकमेंड करती हूँ कि जैसे ही आपका pregnancy test पॉजिटिव आए आप तुरंत डॉक्टर से मिलने जाएं। डॉक्टर आपकी कंडीशन को मॉनिटर करेंगे, उसके अकॉर्डिंग अगर उन्हें समझ में आएगा तो वो, वो या तो हर महीने आपको इंजेक्शन लगाने के लिए बुलाएंगी या फिर प्रोजेस्ट्रॉन की टैबलेट होती हैं उनको खाना होता है, तो या तो डॉक्टर वो तीन महीने तक फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक प्रोजेस्ट्रॉन की टैबलेट्स चलती हैं, जिन महिलाओं को डॉक्टर ज़रूरी समझती हैं वो दी जाती हैं। तो वो डॉक्टर समझेंगे कि उन्हें क्या देना है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन को देखेंगे उस हिसाब से। तो इसलिए कभी भी pregnancy test पॉजिटिव आ जाए तो आप बैठ के इंतज़ार मत कीजिए, आप नेक्स्ट डे डॉक्टर से जाइए, मिलिए, उन्हें बताइए, तो वो आपका टेस्ट करवाएंगे। ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है, फिर वो आपको बताएंगे कि आपको अल्ट्रासाउंड किस वीक में कराना है और आपको मेडिसिन्स वो देंगे। तो ये सारा प्रोसीजर जैसे ही pregnancy test पॉजिटिव आता है उसके बाद से शुरू हो जाता है। तो इसलिए कभी भी बैठ के इंतज़ार नहीं करना चाहिए। और अगर किसी का की implantation bleeding हुई है, उसके बाद हैवी bleeding आ गई है, अगर implantation bleeding बाद आपने pregnancy test किया और वो पॉजिटिव आ गया, तभी माना जाएगा कि जो आपकी bleeding हुई थी वो implantation bleeding है। अदरवाइज़ दो दिन bleeding हुई और फिर आपका तीसरे दिन हैवी bleeding होने लगी, तो वो आपके periods ही थे जो नहीं आ पाए दो दिन और उसके बाद आए हैं। और कभी अगर आपको ऐसा कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप आप अपने लास्ट मंथ के पीरियड से कंपेयर करके देखा करिए कि जो मेरे लास्ट मंथ पीरियड आए थे ये उसी तरह से हैं या मेरे लास्ट मंथ जो पीरियड आए थे वो डेट से कितने दिन पहले आए थे, तो आप आसानी से समझ जाएंगे। क्योंकि मेरे पास जो क्वेश्चंस आते हैं वो ज़्यादातर ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं, तो मैं उनसे भी उनके लास्ट मंथ के पीरियड के बारे में ही पूछ के उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन उन्हें बताती हूँ। तो अगर आपके साथ भी कभी ऐसा हो तो आप ज़रूर नोटिस करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ implantation bleeding question and answer video, क्योंकि मेरे पास और भी ऐसे बहुत सारे नए नए टाइप के क्वेश्चन आए हैं जो मैं हमारे नए सब्सक्राइबर्स जो चैनल से जुड़े हैं उनके implantation bleeding से रिलेटेड नए नए क्वेश्चंस आए हैं जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ और आप लोगों को बताने वाली हूँ, ताकि आप में से भी अगर किसी के पास उस टाइप की क्वेरी होगी जो आप पूछना चाहते हैं या पूछ नहीं रहे हैं तो आपका भी समाधान उनके क्वेश्चन से हो जाएगा। तो वो वीडियो परसों ज़रूर आने वाला है, तो वो वीडियो मिस मत करिएगा और अगर बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और अगर कुछ अभी भी ना समझ में आया तो बिल्कुल क्वेश्चन करिए, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ, तो आपको अगर कुछ पर्सनली पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ कमेंट कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Pratibha double six double three. अगर आप क्वेश्चन करेंगे तो मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। तो फिर दोस्तों मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy, stay healthy. और अगर चैनल पे नए हैं तो याद रखिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी आपको भूलना नहीं है और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.